दोस्तों, बढ़ती हुई उम्र के साथ हड्डियों में दर्द होना एक आम समस्या है। चाहे हमारे कमर में दर्द हो, चाहे हमारे पैरों की एड़ी में दर्द हो, चाहे हमारे घुटनों में दर्द हो। जॉइंट पेन से आराम पाने की एक बहुत ही बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जिसका आप कुछ दिन इस्तेमाल करेंगे ना तो पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द, हड्डियों की सूजन या नसों की कमज़ोरी है, वह बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। तो आज इस वीडियो में बताऊँगी दोस्तों कि किस तरह से आपको अपनी यदि एड़ियों में दर्द है तो किस तरह से उस दर्द को हम कम करें, किस तरह से दर्द को, सूजन को ख़त्म करें। अजवाइन लिया है दोस्तों। अजवाइन के छोटे छोटे से दाने जो है ना दोस्तों, गुणों का भंडार है। एक औषधि है जिसे हम लोग इंग्लिश में कैरम सीड भी कहते हैं। ज़्यादातर हम सब के रसोई घर में ये अजवाइन होती है। हमारे खाने के स्वाद को बढ़ाने के साथ ही साथ हमारी सेहत के लिए भी अजवाइन के दाने बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। पुराने समय से ही अजवाइन का प्रयोग कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया आता जा रहा है। अजवाइन लेना है आपको। दूसरी चीज़ जो कि इस रेमेडी में आपको लेना है दोस्तों, वो है सेंधा नमक। कोशिश करें सेंधा नमक का इस्तेमाल करें दोस्तों, नहीं मिले तो आप अपना रेगुलर सॉल्ट जो आप लोग रोज़ घर में खाने में इस्तेमाल करते हैं वो भी ले सकते हैं, परंतु सेंधा नमक ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हड्डियों की सूजन को उतारने के लिए, हड्डियों के दर्द को खींचने के लिए, हमारी नसों को ताकत देता है और जो हड्डियों में इतनी ज़्यादा हमें तकलीफ़ होती है उसे तुरंत ही तेज़ी से खींचने का काम करता है। एक नेचुरल पेन किलर की तरह काम करता है सेंधा नमक। ये वही नमक है दोस्तों जिसका इस्तेमाल हम लोग व्रत में भी करते हैं। अब इस रेमेडी के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अजवाइन को ड्राई रोस्ट करना, थोड़ा गर्म कर लेना है, क्योंकि हम अजवाइन की बनाएंगे पोटली और करेंगे अजवाइन से सिकाई। तो यहाँ पर मैंने आधा कटोरी के करीब अजवाइन लिया है और एक कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम चलते हैं गैस की ओर और इस अजवाइन को बिल्कुल स्लो फ्लेम पर अच्छा गर्म कर लेंगे। इत, और इसी गरम गरम अजवाइन से हमें सिकाई करना है। अगर ठंडे से करेंगे ना दोस्तों तो असर नहीं होगा। गरम करने से क्या होता है, अजवाइन के जो नेचुरल ऑयल्स हैं दोस्तों, नेचुरल ऑयल्स बाहर आएंगे और अपना असर दिखाएंगे। हमारे जोड़ों की सूजन को कम करेंगे, हमारे नसों की कमज़ोरी को कम करेंगे। यदि वेरिकोज वेन की परेशानी है, पैरों के आसपास नसों का गुच्छा इकट्ठा हो गया है, वहाँ पर भी आप इस रेमेडी से सिकाई करें। आप देखें पहले बार की सिकाई से ही आपको कमाल का रिजल्ट मिलेगा। तो बस इसी तरह से इसे भून लेना है। भूनने के बाद आप गैस बंद कर दें और गरम-गरम अजवाइन को आपको एक पोटली में बंद करना है। कैसे करना भी दिखाती हूँ, परंतु इसके पहले आपको इसमें डालना है सेंधा नमक। जैसे जितनी अजवाइन है दोस्तों उतना ही आप सेंधा नमक डाल सकते हैं। आप सेंधा नमक का पाउडर डाल सकते हैं या ये देखिए इस तरह से खड़े टुकड़ों में भी सेंधा नमक आता है दोस्तों। बाज़ार में इस तरह का आता है और हम तक इसे पाउडर बनाकर बेचा जाता है, परंतु बहुत से लोग आज भी खड़े टुकड़े का इस्तेमाल करते हैं। जैसे नमक होता ना, खड़ा नमक होता है, वैसे ही सेंधा नमक भी इस तरह से टुकड़ों में आता है। बस इसे किसी भारी चीज़ से आप क्रश कर लें आप चाहें तो यहाँ पर पाउडर वाले सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप चाहें तो इस तरह से खड़े नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गरम गरम अजवाइन है दोस्तों और नमक मैंने सबसे आखिरी में डाला, आप देख सकते हैं, नहीं तो नमक पसीज जाएगा थोड़ा सा, तो नमक आखिरी में डाला है, परंतु दोनों चीज़ें बहुत अच्छी गर्म है। एक कॉटन का कपड़ा लिया, कोई भी पुराना कपड़ा ले लें, सूती कपड़ा लें, कभी भी सिंथेटिक कपड़ा हमें नहीं लेना चाहिए, कॉटन का कपड़ा, और इसकी पोटली बना लें। जहाँ भी हड्डियों में दर्द है, मान लीजिए आपके हाथों में दर्द है, कई बार हम लोग भारी चीज़ उठा लेते हैं, पानी से भरी बाल्टी, हमारे हाथ की हड्डी लचक जाती है, हमें बहुत ज़्यादा पेन होता है, तब आप गरम-गरम अजवाइन और नमक की इस पोटली से सिकाई कर लें। आपको इतना आराम मिलेगा दोस्तों कि आप लोग खुश हो जाएंगे। आप चाहें तो इसके पहले तेल लगा सकते हैं, आप यहाँ पर सरसों के तेल से थोड़ी सी मालिश कर लें, उसके बाद सिकाई भी कर सकते हैं। आप चाहें तो हाथों में सरसों का तेल, तिल का तेल बहुत अच्छा है, कैस्टर ऑयल बहुत अच्छा है, आप उन दोनों तीनों में से जो भी तेल है उसे थोड़ी सी मसाज करें और गरम-गरम इस पोटली से सिकाई कर लें। इसी तरह से आपको पैरों पर भी इस प्रोसेस को करना है। बहुत से लोग होते हैं दोस्तों जिन्हें एड़ी में, पैरों में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। दोस्तों क्या होता है, हम लोग अपना तो ध्यान रखते हैं, एड़ी का ध्यान नहीं रखते। पैर ही तो हमारा दिन भर वज़न उठाते हैं दोस्तों, हमारे शरीर का वेट उठाते हैं और हम इनका ही ध्यान नहीं रखते हैं। कई बार हमारी एड़ियों में सूजन आ जाती है, सभी को बहुत ज़्यादा काम करना ही पड़ता है, तो चलते फिरते काम करते करते कई बार एड़ियों में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, दर्द होता है दोस्तों, तब आप एड़ी के दर्द से इस रेमेडी से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो यहाँ पर और इस सिकाई को आप कभी भी करें, रात को करें तो ज़्यादा अच्छा है, रात भर पैरों में गर्माहट बनी रहेगी और तेज़ी से दर्द आपका खिंच जाएगा, कम हो जाएगा। पोटली ठंडी हो जाए तो वही जिसमें मैंने अजवाइन को सेका है ना दोस्तों, गरम गरम कढ़ाई, गरम तवा ले सकते हैं आप, तवे को गरम करके रख लें अपने पास, पोटली को वापस गरम तवे के ऊपर रखें ताकि वो वापस गर्म हो जाए और फिर से अपने एड़ी की सिकाई करें। पहले बार के इस्तेमाल से दोस्तों आपको इतना आराम मिलेगा। पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द है या हड्डियों में कहीं सूजन है, नसों में कहीं कमजोरी है, बिल्कुल ठीक हो जाएगी दोस्तों। वेरिकोज वेन है दोस्तों, जहाँ पर नीले और बैंगनी रंग की नसें इकट्ठी हो जाती हैं, वहाँ पर भी आप सिकाई करें, हल्के हाथों से सिकाई करें। एक रेमेडी और है दोस्तों, आप चाहें तो इसे भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इतना गर्म पानी लिया है जितना आप लोग पैर डुबा सकते हैं। गर्म पानी जो होता है ना, वो तेज़ी से हमारी नसों को खोलता है और तेज़ी से हमें हड्डियों के दर्द, नसों की कमज़ोरी से, नसों की ब्लॉकेज से हमें राहत दिलाता है। जिन्हें वेरिकोज वेन है वे भी इसे ज़रूर करें दोस्तों। यहाँ पर आपको डालना गर्म पानी में एक बड़ा चम्मच भरकर सेंधा नमक, आप चाहें तो दो चम्मच भी डाल सकते हैं।
तो बढ़िया अच्छा इसमें नमक डालें और हल्के गर्म पानी, नमक मिले हुए पानी में आपको अपने पैरों को, अपनी एड़ियों को डुबाकर रखना है। कम से कम आप इसे पाँच से सात मिनट, आप दस मिनट भी गर्म पानी में पैरों को डुबा सकते हैं। थोड़ा गर्म पानी मैंने और भी डाल दिया इसमें ताकि पैर अच्छी तरह से डूब जाए। ये देखिए, और इस तरह से आपको अपनी एड़ियों को बहुत अच्छी तरह से डिप करके रखना है। गर्म पानी और नमक तो कभी भी नुकसान नहीं करता, बल्कि नसों की सूजन को कम करेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।